Hi everyone, welcome करते हैं आपको हमारे और आपके एक चैनल जिसका नाम है Tarot with Haya पर। मैं आ गई हूँ आज आप लोग के सामने एक और PiCK A CARD reading लेकर। आज की हमारी इस PiCK A CARD reading का टॉपिक है कि आपके जो future spouse हैं उनके अंदर कौन कौन सी क्वालिटीज हैं, कैसी होगी उनकी पर्सनालिटी, उनकी पर्सनालिटी के अंदर कौन से प्लस पॉइंट हैं और अगर कोई नेगेटिव पॉइंट आएगा यहाँ पर हमारे सामने तो हम लोग यहाँ पर उसको भी डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने आप लोग के सामने दो पाइल रखे हैं। ये रीडिंग जो है वो आपके डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग होगी। अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ जो है, यानी कि अगर आप लोग का जो जन्मदिन है वो एक से लेकर पंद्रह के दरमियान में आता है, अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ वन से लेकर फिफ्टीन के दरमियान में आता है तो आप लोगों के लिए है ग्रुप नंबर वन। या फिर अगर आप लोग इंट्यूटिवली इस परफ्यूम की तरफ ज्यादा अपने आप को जो है वो रेजोनेट फील करते हो तो आप लोगों के लिए है ग्रुप नंबर वन पे है हमारे पास यहाँ पे परफ्यूम। और अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ जो है, यानी कि जन्मदिन जो है वो आपका, या फिर आप लोग का की जो डेट ऑफ बर्थ है, यानी कि जिस दिन आपकी सालगिरह होती है, आपकी बर्थडे होती है, आपका बर्थडे जो है वो अगर सिक्सटीन से लेकर थर्टी वन के दरमियान में, सिक्सटीन से लेकर थर्टी वन के दरमियान में आता है तो आप लोगों के लिए है ग्रुप नंबर टू। या फिर अगर आप लोग इंट्यूटिवली इस रिस्ट वॉच की तरफ जो है ज्यादा अट्रैक्शन फील करोगे, करते हो तो आप लोगों के लिए है ग्रुप नंबर टू। ठीक है, ग्रुप नंबर वन, वन से लेकर फिफ्टीन तक के डेट ऑफ बर्थ और सिक्सटीन से थर्टी वन तक जो है वो हमारे पास ग्रुप नंबर टू है। ग्रुप नंबर वन पे है परफ्यूम, ग्रुप नंबर टू पे है रिस्ट वॉच। तो आप लोग जो है वो अच्छे से सोचिए, मेडिटेट कीजिए और जिस ग्रुप की तरफ आप लोग ज्यादा जो है वो अपने आप को रेजोनेट फील करते हो आप लोग वो ग्रुप में जाकर वहां से जो है वो अपने आप लोग रीडिंग देख सकते हो। यहाँ पर जो है वो मैंने एक एक मैसेज जो कि ऑलरेडी मुझे देखते हैं तो उनको पता है कि मैं अपनी ग्रुप में जो है वो क्या कहते हैं अपनी रीडिंग्स में जो है वो दोनों ग्रुप्स में मैं एक एक कार्ड अक्सर मैं रखती हूँ। तो यहाँ पर जो है वो एक कार्ड हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी मैंने जो है शफल करके रखा है परफ्यूम के नीचे और एक कार्ड यहाँ पर मैंने रिस्ट वॉच के नीचे रखा है कि जिससे कि जो कि हम जब आप दोनों के जब हम आपके लिए दोनों पाइल्स के लिए हम लोग जब अलग अलग रीडिंग स्टार्ट करेंगे आपके चूज किए गए सेक्शन में पाइल में, तो ये जो फर्स्ट मैसेज होगा ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे कि हम लोग देखेंगे कि आपके future spouse की कैसी पर्सनालिटी होगी। उसके बाद हम लोग बाकी कार्ड से भी देखेंगे, लेकिन ये जो फर्स्ट मैसेज होगा ना ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी इंसान की पर्सनालिटी को चेक करने के लिए। हमारे सामने यहाँ पे आ, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा ये फर्स्ट कार्ड, ठीक है, क्योंकि first impression is the last impression. Okay, तो यहाँ से जो है वो हमें पहले सबसे ज्यादा पता चलेगा, फिर हम लोग और कार्ड्स की तरफ जाएंगे। तो अगर चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझसे कांटेक्ट करने के लिए तमाम डिटेल्स यहाँ पे स्क्रीन पर मेंशन हो जाएंगी। मैं मिलती हूँ आप लोगों से आपके चूज किए गए पाइल में। आप लोग आए मेरे साथ, ठीक है, आपके चूज किए गए पाइल में।
हाय एवरीवन, वेलकम करते हैं आपको आपके चूज़ किए गए पाइल में। अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ 1 से लेकर 15 तक आता है या फिर अगर आप लोगों ने इंट्यूटिवली इस परफ्यूम को चूज़ किया है तो ये रीडिंग आप लोगों के लिए है, जिसमें हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपके जो Future Spouse हैं उनमें क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं, कौन से प्लस पॉइंट है और अगर कोई नेगेटिव पॉइंट आ रहा है तो वो कौन सा पॉइंट है, यानी कि ओवरऑल आपके Future Spouse की क्या क्वालिटीज़ होंगी, उनकी पर्सनालिटी कैसे होगी। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहें तो मुझसे कांटेक्ट करने के लिए तमाम डिटेल्स यहाँ पर स्क्रीन पर आपको मेंशन हो जाएंगी, यहाँ पर नज़र आ जाएंगी स्क्रीन पर। चलिए आइए देखते हैं 1 से लेकर 15 तक वालों के Future Spouse में क्या-क्या क्वालिटीज है, कैसी होगी उनकी पर्सनालिटी। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर बताऊं, अगर आप लोगों ने ये वाला परफ्यूम चूज किया है तो आपके जो Future Spouse है ना, ये बहुत ही कूल किस्म की पर्सनालिटी वाले इंसान होंगे। इनको परफ्यूम्स बहुत ज़्यादा पसंद हैं और जब ये पर्सन आपकी लाइफ के अंदर एंटर करने वाले होंगे ना, तो आप लोग नोट करोगे कि फिज़ा में ना एक अजीब सी खुशबू फैली हुई होगी, यानी कि इस पर्सन का जो ऑरा है, इनकी जो प्रेजेंस है ना, ये उस दिन ना जब आप इनसे मिलने वाले होगे या जो भी इस इंसान से मिलता है, इनका जो ऑरा है ना वो बहुत ही पुरसुकून ऑरा है। और इनके आपकी ज़िंदगी में आने से पहले ना आपको कोई ना कोई साइंस ज़रूर दिखेंगे, आ, कुछ ना कुछ ज़रूर आपको साइन दिखेंगे, क्योंकि ये एक ऐसा इंसान है जो कि सर्दी वाले जो इलाके होते हैं ना, ठंडे इलाके, इनको वो बहुत ज़्यादा पसंद है। इनको ना सर्दी, विंटर का सीज़न इस इंसान को बहुत ज़्यादा पसंद होगा। ये ड्रिंक्स बहुत ज़्यादा पीते हैं, कोई भी जूसेस, फ्रेश जूस, ठीक है, उस तरह का ये बहुत ज़्यादा पीते हैं। और इसके अलावा ये, ये ऐसे पर्सन है कि जो ठंडा पानी, यहाँ पे मुझे ऐसी वाइब आ रही है, ठीक है, यानी कि ये इंसान ना वाटर बहुत ज़्यादा लेते हैं। इनको ना पानी का, इनको ऐसा लगता है कि बॉडी में कभी भी जो है वो पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे मुझे ये पॉइंट भी इनका आ, मुझे फील हो रहा है इंट्यूटिवली, तो वो मैंने आपको बताया। इनको परफ्यूम्स यूज़ करना बहुत पसंद है और ये ज़्यादातर जिसको भी गिफ्ट देते हैं ना, तो अक्सर ये उस इंसान को परफ्यूम गिफ्ट करते हैं। और अगर इनको कोई परफ्यूम गिफ्ट करता है तो ये उसको बहुत ज़्यादा <laughs> अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि ये इनको बहुत अच्छे लगते हैं। इनके पास ना बहुत सारे परफ्यूम्स के बहुत सारे बहुत सारे इनके पास कलेक्शन होगा परफ्यूम का। चलिए आइए देखते हैं यहाँ पर इस परफ्यूम के नीचे सबसे पहला मैसेज क्या है आप लोग के लिए कि आपके Future Spouse कौन होंगे, कैसी होगी उनकी पर्सनालिटी। इंट्यूशन, हम्म, इसको मैं यहाँ पे रखती हूँ ताकि मैं बाकी कार्ड्स को यहाँ पे सेट करूंगी।
इंट्यूशन, आपके जो future spouse है ना, इनकी इंट्यूशन बहुत अच्छी होगी, इनकी सिक्स सेंस बहुत स्ट्रांग है, ये बहुत ही मिस्टीरियस किस्म की पर्सनालिटी वाले इंसान भी हो सकते हैं। ये जब किसी से पहली बार मिलते हैं तो बहुत जल्दी इस इंसान से घुलते मिलते नहीं हैं, अपना टाइम लेते हैं, सामने वाले इंसान को बहुत अच्छे से जो है वो उन, उनके ऊपर रिसर्च कर लो। <laughs> रिसर्च का वर्ड इनके लिए ज़्यादा अच्छा है, उस पर पूरी रिसर्च करते हैं, उसके बाद ये उस इंसान से ओपन होते हैं। ये इनको दूसरे इंसान को ना पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। हम्म ये बहुत अच्छे जो है वो इनकी जो जज बहुत अच्छा करते हैं ये सामने वाले पर्सन को। इस पर्सन को ना रोमांटिक सॉन्ग सुनना बहुत पसंद है, बहुत इमोशनल किस्म के पर्सन है। दिल दिल इनका जो दिल है ना वो इन्होंने अपना दिल ना बहुत संभाल संभाल कर रखा हुआ है अपने future spouse के लिए। इनको ऐसा लगता है कि ये अपना दिल उसको देंगे जिसको देखकर इनका दिल ना जोर जोर से पहली बार धड़केगा। <laughs> इनको ना ऐसा लगता है कि मैं उनको अपना दिल दूंगा जिसको देख के ना मेरी जो इंट्यूशन है ना वो मुझे जवाब देगी कि यस ये इंसान जो है यही आपका future spouse है, फ्यूचर वाइफ है या फ्यूचर हस्बैंड है। इस इंसान को ना रोमांटिक सॉन्ग सुनना बहुत पसंद है। इनका दिल बहुत जल्दी टूट जाता है, बहुत नाजुक दिल के हैं। ये सामने वाले इंसान को कभी भी दुख नहीं देना चाहते हैं, ये किसी को भी दुख नहीं देते हैं। इनका आ, इस पर्सन का ना आपके जो future spouse है उनका ना आपके साथ ना टेलीपैथिक कनेक्शन होगा। आपके जो future spouse है ना ये अपने अंदर बहुत झांकते हैं, अपनी सोल सर्चिंग बहुत ज्यादा करते हैं, अपने आप को पढ़ते हैं ये इंसान। ये बहुत इंटेलिजेंट किस्म के पर्सन है, इनको ना बुक्स पढ़ने का भी बहुत ज्यादा शौक होगा। हम्म बियर एंड रिंग, ठीक है। इनका दिल बहुत साफ है, इनके दिल में ना किसी के लिए कोई भी बुराई नहीं है, ये बहुत ही साफ दिल के इंसान हैं। नंबर 15 आप लोग के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, नंबर 6 आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, नंबर 1 इम्पोर्टेंट होगा आपके लिए, नंबर 5 बहुत इम्पोर्टेंट हो सकता है, नंबर 25 काफ़ी इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, नंबर 5 काफ़ी इम्पोर्टेंट है, नंबर 2 बहुत इम्पोर्टेंट है, ट्रिपल फाइव नंबर यहाँ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, डबल फाइव नंबर भी इम्पोर्टेंट है। हो सकता है कि ये आपके future spouse से कहीं ना कहीं बर्थ डेट में आते हों, या फिर आपकी बर्थ डेट में, या फिर आप लोग की जिस दिन शादी हो उसमें ये डेट्स या ये नंबर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, या फिर आपके future spouse की लाइफ में ये नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आ, हो सकता है कि उनकी कार का नंबर हो सकता है या फिर उनके फ़ोन में ये नंबर्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। किसी ना किसी तरीके से ये नंबर जो है ना आपके future spouse से काफ़ी ज़्यादा जो है वो उनकी लाइफ में इम्पोर्टेंट होंगे ये नंबर्स। नंबर सेवन भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, नंबर सेवनटीन भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर आपके जो future spouse है ना, ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन देने वाले इंसान हैं। अगर आप देखो यहाँ पर किस तरह से एक बियर ने ना एक बच्चे को, ठीक है, ऐसे कैसे उसको अपनी पनाह में लिया हुआ है, इसको प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। आपके future spouse ना एक प्रोटेक्टर हैं। आ, इनकी जो फिजिकल अपीयरेंस है ये टॉल हो सकते हैं और थोड़े से हैवी साइड पर हो सकते हैं, मस्कुलर हो सकते हैं। इनके शोल्डर्स काफ़ी ब्रॉड होंगे, इनकी हाइट अच्छी होगी, लंबी हाइट के होंगे। आप दोनों की हाइट में थोड़ा सा डिफरेंस भी हो सकता है। आ, आपके जो future spouse है इनके अंदर ना मदरली नेचर है, ये आपको एक बहुत ज़्यादा ना प्रोटेक्ट करके रखेंगे। इनको ऐसा लगेगा कि जैसे कि आप एक छोटे बच्चे हो और आपको दुनिया की उतनी समझ नहीं है और दुनिया कहीं आपके इमोशन से ना खेले, क्योंकि ये खुद बहुत सेंसिटिव है ना, दुनिया आपकी इमोशन से ना खेले तो उनको लगता है कि इनको ना आपको ना प्रोटेक्ट करके रखना है। ये आपको ना दुनिया की नेगेटिव चीज़ों से, नेगेटिव लोगों से और बचाना चाहते हैं। इनकी इस तरह की एनर्जी है ये, जिससे इनकी जो फैमिली मेम्बर है ये उनके लिए भी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है। इनकी प्रेजेंस में ना लोग खुद को बहुत ज़्यादा सिक्योर और सिक्योर फील करते हैं। ये आपको भी बहुत ज़्यादा ना सिक्योर फील करवाएंगे अपने साथ। इनके साथ रहते हुए आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि आप बहुत ज़्यादा सेफ हो। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल किस्म के पर्सन हैं, ये कहीं पे बॉस भी हो सकते हैं। आपका और इनका कनेक्शन ऐसा ही होगा कि ये आपको ज़िंदगी में बहुत कुछ सिखाएंगे। इनके इर्द गिर्द जितने भी लोग रहते हैं ना, ये उन सबको लीड करते हैं, उनको सिखाते हैं। इनके अंदर ना थोड़ी सी ना, इनके अंदर एक चीज़ हो सकती है जो कि शायद थोड़ी सी आपको नेगेटिव लगे आ, कि इनको ना थोड़ा सा अपना ऑर्डर चलाने का भी शौक है, यानी कि इनको ऐसा लगता है कि सामने वाले को इतना ज़्यादा नहीं पता, मुझे ज़्यादा पता है। और <laughs> अपनी तरफ से इनको लगता है कि ये इनका एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि इनको लगता है कि ये सामने वाले को इस तरह से ना अपनी पनाह में लेके, अपनी प्रोटेक्शन में लेकर, उस पर रोक टोक करके शायद ये सामने वाले को सिक्योर कर रहे हैं। इनके अंदर ये बहुत ज़्यादा बहादुर इंसान है, ख़तरों से के खिलाड़ी हैं, ख़तरों से नहीं डरते हैं, रिस्क टेकर हैं। ज़िंदगी में चैलेंजेस जितने भी आते हैं ये सारे चैलेंजेस को जो है वो पार करते हैं। इन्होंने हारना से नहीं सीखा है। बहुत पावरफुल किस्म की पर्सनालिटी है। इनके अंदर ना लीडरशिप क्वालिटीज़ हो सकती हैं।
लीड करते हैं लोगों को। और ये आपके जो future spouse हैं इनके फाइनेंसेस बहुत अच्छे हैं, ये कोई वेल्दी पर्सन हो सकते हैं और इनको ना अकाउंटिंग में काफ़ी ज़्यादा इनको इंटरेस्ट है, मैथ्स में और अकाउंटिंग में आ, इनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। इसके अलावा इनको ना बिजनेस, इनका जो माइंड है ना वो बिजनेस माइंड हो सकता है इनका। अगर ये जॉब भी करते हैं ना तब भी ये जॉब के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो अपने माइंड को यूज़ करते हैं। यस, uh, प्रोटेक्शन भी है हमारे पास, ये कि मैंने ऑलरेडी बताया है, बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हैं, आपको लेकर भी होंगे और अपने फैमिली मेम्बर को जिससे प्यार करते हैं उन सबको लेकर ये बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है। यहाँ पर जो साइंस मुझे फील हो रहे हैं वो Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo and Capricorn and Gemini यहाँ पर मुझे काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है। और कैंसर, कैंसर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये आपके जो future spouse हैं ये जो वादा करते हैं ना उस वादे को ये निभाते हैं, कमिटमेंट के बहुत ज़्यादा पक्के पर्सन हैं ये। और इनका और आपके जो पार्टनरशिप होगी ना बहुत ही खूबसूरत किस्म का रिश्ता होगा आपका एक दूसरे के साथ। यहाँ पर हमारे पास ना रिंग आया है, जिस तरह से एक बॉक्स के अंदर ये रिंग है उसके अंदर वाटर है, ग्रीन कलर के वाटर में ये रिंग है जो कि फ्लावर के साथ है, यानी कि इस पर्सन के साथ आपकी जिंदगी में हमेशा ग्रोथ होगी। ये आपके जो future spouse है ना ये ऐसे इंसान है कि अगर ये आपको कमिटमेंट देंगे ना तो ये कभी पीछे नहीं हटेंगे, बल्कि ये इस रिश्ते में ना हमेशा एफर्ट्स डालेंगे कि किस तरह से इसमें हमेशा ग्रोथ को लाया जाए, कैसे ही अपने और आपके रिश्ते को एक खूबसूरत फूल की तरह से ना कैसे ये उसको पानी दें ताकि वो फूल जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जाए, बड़ा होता जाए, महकता जाए। किस तरह से ये अपने और आपके रिलेशन को शिप को भी ना इस तरीके से ये आगे लेकर जाएंगे। और ये जिस तरह से ये फूल और रिंग देख रहे हो ना बॉक्स में, उस तरीके से ये इंसान अपने और आपके रिश्ते को ना बहुत ही ये कोशिश करेंगे कि प्राइवेट रहे, यानी कि आपके और इनके दरमियान जो भी बातें हो ना इनकी हमेशा ये कोशिश रहेगी कि कभी भी कोई थर्ड पर्सन को वो बातें बहुत ज़्यादा यानी कि उनको पता ना चले, क्योंकि कहीं भी कोई पर्सन आपके और उनके रिलेशनशिप को ख़राब ना करे, जिसकी वजह से ये जो पर्सन है ये बहुत प्राइवेट किस्म के पर्सन भी हो सकते हैं और ये अपने और आपके रिश्ते को भी यूं ही प्राइवेट रखना पसंद करेंगे। यानी कि वो आपसे क्या डिमांड करते हैं, उनको कैसी ज़िंदगी चाहिए, आपकी क्या क्या ख्वाहिशें हैं, वो इन दोनों चीज़ों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, अपनी ख्वाहिशों की भी और आपकी ख्वाहिशों की भी रिस्पेक्ट करेंगे बहुत ज़्यादा। यहाँ पे मुझे एरीज की भी वाइब्स आ रही हैं। आपके जो future spouse है ना, आ, ये बहुत ज़्यादा लॉयल किस्म के पर्सन होंगे, बहुत लॉयल होंगे। और ये पर्सन आपके आपसे ना शादी के दिन ना आ, कुछ बातें भी करेंगे, कुछ वादे भी करेंगे। ये इंसान आपसे आपसे भी कुछ वादे लेंगे, कुछ प्रोमिसेस आपसे करने को बोलेंगे और कुछ प्रोमिसेस ये खुद भी आपसे करेंगे कि आपको कि ये तो अपने रिश्ते में एफर्ट्स डालेंगे डालेंगे, मगर ये आपसे भी इन रिटर्न एक्सपेक्ट करेंगे कि आप इनके साथ लॉयल रहो।
ये बहुत ज़्यादा ना दिखने में भी ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत किस्म के पर्सन होंगे। अगर ये लड़की है, अगर ये फीमेल है, आप अपनी फीमेल के लिए देख रहे हो, वाइफ के लिए, ये बहुत खूबसूरत किस्म की होंगी, बहुत खूबसूरत होंगी ये। आपके जो future spouse है ना, इन्होंने ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखे हैं, बहुत सारे इन्होंने अपनी ज़िंदगी में साइकिल्स देखे हैं, बहुत ज़्यादा इन्होंने अपनी ज़िंदगी में ना उतार चढ़ाव देखे हैं, डिफ़िकल्ट किस्म के स्टेजेस देखे हैं, जिसकी वजह से ना अब ये पर्सन बहुत सारे अपनी ज़िंदगी में ना लेसन्स ले चुके हैं। बहुत सारे लेसन्स लेने के बाद ना अब ये इंसान जो है वो इनको पता है कि इनको ज़िंदगी में कौन सा स्टेप किस तरह से उठाना है, यानी कि राइट क्या है और रॉन्ग क्या है, ये बहुत अच्छे से इस बात को जो है वो समझते हैं। चलिए आइए यहाँ से देखते हैं कि आपके future spouse में क्या क्या क्वालिटीज होंगी। इनका दिल ना थोड़ा टूटा हुआ होगा, ठीक है। सोलमेट, वाओ, ये पर्सन जो है वो आपके सोलमेट है। The distorted feminine and sexuality, and यहाँ पर है हमारे पास luminosity. Bottom of the deck है हमारे पास यहाँ पे दी गार्डनर। नंबर 33 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। ट्रिपल थ्री बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। Triple three, double one and triple one बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। 21 नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। 3 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, 9 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, और 4 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। 31 यहाँ पे किसी की एज हो सकती है, या फिर 33 हो सकती है, या 21 हो सकती है। 16 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। सेवन नंबर, सेवन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। 6 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जून का महीना, जून का मंथ बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोग के लिए। सेवन, सेवन भी नंबर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आपके जो future spouse है ना, एक तो देखो इनकी सबसे खूबसूरत जो मुझे यहाँ पे क्वालिटी लगी है वो ये है कि हो सकता है कि जब आप दोनों की शादी हो या फिर शादी से पहले अगर आपने अपनी ज़िंदगी में कभी कोई भी प्रॉब्लम या कोई सिचुएशन फेस की है, इवन कि अगर आप कोई गुस्सा जल्दी आ जाता है या अगर आप छोटी छोटी बातों पर रो देती हो ना, आपका दिल बहुत जल्दी से टूट जाता है, तो ये आपको इस डिस्टॉर्टेड फेमिनिन वाली पोजीशन से निकाल करना इस सिचुएशन में लेकर आएंगे, यहाँ से निकाल कर इस सिचुएशन में लेकर आएंगे ये इंसान आपको। यानी कि ये आपको जिंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनना सिखाएंगे, बहुत बहादुर बनना सिखाएंगे ये इंसान आपको, आपको सिखाएंगे कि किस तरह से पास्ट को जो है वो let go किया जाता है, क्योंकि ये ऑलरेडी खुद बहुत सारे लेसन्स ले चुके हैं ना।
ये आपको, ये जो आपके future spouse है ना, ये अपने सेल्फ ग्रूमिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। इनको अच्छा दिखना बहुत अच्छा लगता है। ये बहुत ही ज़्यादा है, अगर ये मेल है बहुत हैंडसम है, ये बहुत ज़्यादा हैंडसम है। ये इनके पीछे बहुत सारी फीमेल्स भी हो सकती हैं अपोजिट जेंडर के, जो इनके साथ रिलेशनशिप में आना चाहती हैं, मगर ये अपना दिल नहीं देते हैं। भाई दिल देने के मामले में बड़े पक्के हैं, ये इनका प्लस पॉइंट है, दिल नहीं देते हैं इजीली किसी को। आपके साथ ये अपना कनेक्शन एक खास वजह से भी जोड़ेंगे, जो कि मुझे इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी है कि ये देखेंगे कि हो सकता है कि इनके पास 2 से 3 लोगों की चॉइस हो और ये उनमें से आपको चूज करेंगे। क्यों? क्योंकि इनको लगेगा कि आपके पास जो दिल है ना वो औरों के पास नहीं है। आप जितनी सेंसिटिव हो ना और उतने सेंसिटिव नहीं है। आपके जो future spouse है ना, इनको ड्रेसिंग, इनका ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा होगा, ये कपड़े बहुत अच्छे पहनते होंगे, इनको ना लग्जरी जिंदगी गुजारना बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगता है। ये एक लग्जरी लाइफ स्टाइल जीते हैं। खास तौर से ये अपने, खास तौर पे ये अपनी स्किन और अपने हेयर्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। ये, ये बहुत ही ज़्यादा ना सिडक्टिव किस्म की पर्सनालिटी है। इनकी जो अपीयरेंस है ना वो काफ़ी ज़्यादा सेक्स अपील रखते हैं ये पर्सन। बहुत सारे लोग इनकी तरफ, इनकी पर्सनालिटी की तरफ से अट्रैक्टेड होकर इनकी तरफ खिंचे चले आते हैं। ये आपके सोलमेट हैं और ये अपनी ज़िंदगी में अपने सोलमेट को तलाश कर रहे हैं। इनको लगता है कि मैं सिर्फ उससे शादी करूंगा जिसके साथ मेरा दिल, मेरी रूह उसके साथ जुड़ी हुई होगी। आपके future spouse जो हैं बहुत ही ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हुए हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर। इनको बटरफ्लाइज काफ़ी अच्छी लगती हैं। इनको ना गार्डन में, इनको ना घर में ना गार्डन या लॉन हो, इस तरह से इनको बहुत अच्छा लगता है। इनको, इनको ना वॉक करना बहुत अच्छा लगता है, स्पेशली ग्रीन एरिया में इनको वॉक करना काफ़ी ज़्यादा इनको अच्छा लगता है। जहाँ पर ग्रीनरी होती है तो वो जगह इंसान को बहुत अच्छी लगती है। इनको ना वाटर काफ़ी ज़्यादा पसंद है। आ, ये बीच, बीच पे जाने का इनको बहुत शौक हो सकता है। ये गार्डनिंग करते हैं, ठीक है। इनको ना अपने हाथों से फूल पौधे पेड़ लगाना अपने हाथों से बहुत अच्छा लगता है। आ, ये ना सैटरडे या संडे को जब ऑफ होता है ना तो ये अपने वीक में ना 1 या 2 दिन ये गार्डन को, लॉन को, या फिर ये नेचर लवर हो सकते हैं, ये नेचर को एक दिन ज़रूर देते हैं। ये कुछ घंटे नेचर में स्पेंड करते हैं, वहाँ जाकर ये मेडिटेशन करते हैं, ये योगा करते हैं, अपने आप को बहुत ज़्यादा रिलैक्स करते हैं। ये इनको ना जीन्स और टी शर्ट पहनना बहुत इनको अच्छा लगता है। डिफरेंट किस्म के जो कोट्स होते हैं ना, कोट और जैकेट, आ, ये इनको पहनना इनको काफ़ी ज़्यादा इनको अच्छा लगता है। इनका ना एनिमल से और नेचर से ना काफ़ी ज़्यादा इनका लगाव होगा।
बहुत ही जेंटलमैन किस्म के पर्सन है ये। इनको चांद काफी पसंद है, चांदनी रातों में इनको वॉक करना बहुत अच्छा लगता है। आपके जो future spouse है ना, उनको आपकी ब्यूटी बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करेगी। आपके future spouse जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो, यस ये इनका प्लस पॉइंट कह लो या फिर नेगेटिव कह लो, बट यस ये खुद तो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव हैं ही हैं, बट ये सामने वाले के उन उसकी सोल तो देखते ही देखते हैं, बट यस आपके जो future spouse हैं ये सामने वाले सामने वाले पर्सन ने अपने आप को कैसा ग्रूम करके रखा हुआ है, ये इस चीज के ऊपर भी फोकस करते हैं कि सामने वाला इंसान जो है उसकी पर्सनालिटी कैसे। और आपसे जब ये शादी करेंगे तो ये आपसे आपकी सोल तो उनको पसंद होगी होगी, बट आपकी जो सेल्फ ग्रूमिंग है, जो ड्रेसिंग सेंस है, स्पेशली आपके हेयर्स, आपका फेस, ये इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है, जिसकी तरफ इनको बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होगी। ये दिखने में ना आ, ये इनकी ना दो पर्सनालिटीज हो सकती हैं। ये दिखने में ऊपर से शायद ऐसा लगे कि बहुत ज़्यादा ये मॉडर्न नहीं है या फिर ये बहुत ज़्यादा यानी कि बोल्ड नहीं है, मगर ये अंदर से जो है बड़े छुपे रुस्तम हो सकते हैं। ये अंदर से बहुत ज़्यादा बोल्ड किस्म के हैं, अंदर से ना इनकी बहुत ही ज़्यादा डिज़ायर्स हैं, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा इंसान को ना रिसर्च करते हैं, बहुत ही एनालिटिकल किस्म के पर्सन है, बहुत अच्छे इनकी ना जजमेंटल क्वालिटीज हैं इस पर्सन के अंदर। चलें यहाँ से कुछ देखते हैं। बाउंड्रीज, आपके जो future spouse हैं ये स्पोर्ट्स लवर हो सकते हैं। टेनिस, टेनिस के टेनिस, फुटबॉल और वॉलीबॉल और क्रिकेट, ये इनको काफी ज्यादा इनको पसंद होंगे और ये खेलते भी हैं। हो सकता है ये क्रिकेट खेलते हों या फिर कोई ना कोई ये स्पोर्ट्स में जरूर ये हिस्सा लेते हैं। इन्होंने ना अपने ये बहुत अपने इर्द गिर्द ना बाउंड्रीज बनाकर रखी हुई हैं, प्राइवेट किस्म के पर्सन है और जब तक इनको किसी के ऊपर कोई भरोसा ना हो जाए उस वक्त तक ये उस इंसान को अपने पास नहीं आने देते हैं, उस बाउंड्री को क्रॉस नहीं करने देते हैं। ये ये दूसरों की बाउंड्रीज की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं और ये दूसरों से भी चाहते हैं कि सामने वाला पर्सन जो है वो इनकी बाउंड्रीज जिन्होंने बना रखी हैं उसकी भी रिस्पेक्ट करें। इनको ना जीतना पसंद है, इनको हारना ज़्यादा पसंद नहीं है, ठीक है। चाहे ज़िंदगी में कोई भी सिचुएशन हो, इनको जीतना पसंद है। इनको पता है कि किस तरह से जो है वो इनको अपनी, इनको किस तरह से अपना प्लान बनाना है, किस तरह से इनको अपनी एक स्ट्रेटेजी बनानी है और कैसे इनको विन करना है।
ये अपने और आपके रिश्ते के इर्द गिर्द भी ना मैंने पहले ही बताया एक बाउंड्री क्रिएट करके रखेंगे। बॉटम ऑफ द डेक है हमारे पास यहाँ पे अट्रैक्शन। यस, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पर्सन है ये, बहुत ज़्यादा। हाँ, एक और चीज़ भी इनके बारे में है कि इनको ना एस्ट्रोलॉजी, अकल्ट, पामिस्ट्री, टैरो, इन सारी चीज़ों पे इनको बहुत ज़्यादा बिलीव है। ओके, तो ग्रुप नंबर वन ये थे आपके Future Spouse की कैसी होगी इनकी personality, plus point and negative point, दोनों मैंने यहाँ पर पॉइंट बताए हैं आपको। और ये आपके सोलमेट है जिनसे आपकी शादी होगी। आप दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट होगे, बट फिर भी आप दोनों के दरमियान जो अट्रैक्शन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगी। तो ये थे आप लोगों के लिए रीडिंग। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ आप लोगों से फिर किसी और वीडियो में, तब तक के take care, bye. Hi group number two, welcome करते हैं आपको आपके चूज किए गए पाइल में। अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ 16 से लेकर 31 तक आता है या अगर आप लोगों ने इंट्यूटिवली इस रिस्ट वॉच को चूज किया है तो ये रीडिंग आपके लिए है, जिसमें हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपके जो Future Spouse हैं उनकी पर्सनालिटी कैसे होने वाली है, उनमें क्या क्या प्लस पॉइंट है और अगर कोई नेगेटिव पॉइंट आएगा तो वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए आपके Future Spouse के बारे में। चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता देती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना अभी तक तो कर लीजिए, और अगर मुझसे कभी भी अगर आप लोग को पर्सनल रीडिंग लेना हो तो मुझसे कांटेक्ट करने के लिए तमाम डिटेल्स यहाँ पर आपको स्क्रीन पर जो है वो मेंशन हो रही होंगी। आइए देखते हैं कि ग्रुप नंबर टू जिनका डेट ऑफ बर्थ 16 से लेकर 31 तक है, आपके Future Spouse में कौन कौन सी क्वालिटीज हैं, plus point and negative points. सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप लोगों ने ये वाली रिस्ट वॉच जो है वो चूज की है तो आपके जो Future Spouse है ना, ये बहुत ही ज्यादा डिसिप्लिन वाले इंसान हैं, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन वाले पर्सन है। ये बहुत ज्यादा टाइम की पाबंदी करते हैं। कहीं पर भी अगर इनको पहुंचना होता है ना तो वक्त से पहले पहुंच जाएंगे। अगर इनको कोई मिलने के लिए बुलाएगा ना कि इतने बजे हमें मिलना है तो ये टाइम से आधा घंटा पहले वहां पर होंगे, 15 मिनट्स पहले ये वहां पर पहुंच जाएंगे। और अगर कोई सामने वाला पर्सन लेट आता है ना तो ये इनको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है कि इन्होंने सामने वाले इंसान ने अपने जो है वो टाइम की पाबंदी क्यों नहीं की। तो ये प्लस पॉइंट भी है और थोड़ा सा <laughs> नेगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि इनको फिर उस मामले में ना अगर सामने वाला पर्सन अगर टाइम की पाबंदी नहीं करता है ना तो उस सामने वाले पर्सन की जो थोड़ी सी वैल्यू होती है ना या उनकी पर्सनालिटी का जो इमेज होता है ना वो आपके Future Spouse की नज़रों में ना थोड़ा सा ना लो होने लगता है, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि जो इंसान ना वक्त की पाबंदी कर सकता है ना वही इंसान जो है वो अपने रिश्तों को भी अच्छे से चला सकता है और वो जिंदगी में बहुत आगे कामयाबी भी हासिल कर सकते हैं। यहाँ बैकग्राउंड में जो है वो मुझे कहीं पर जो है वो डॉग की आवाज आ रही है।
और इससे मुझे यहाँ पर एक कंफर्मेशन मिला है कि जो आपके future spouse है ना, ये पेट लवर हो सकते हैं। इन्होंने कोई ना कोई पेट रखा होगा, स्पेशली डॉग, डॉग या फिर कैट। और यहाँ पे हो सकता है किसी को रैबिट भी पसंद हो। और आपके जो future spouse हैं ये बहुत ही ज़्यादा लॉयल किस्म के पर्सन हैं, बहुत वफादार है। चीटिंग, धोखा ये इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और अगर इनको लगता है ना कि सामने वाला इनसे धोखा कर रहा है तो फिर इस पर्सन को जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो उनका गुस्सा पीक पर चला जाता है, बहुत ज़्यादा इनको वो तेज़ गुस्सा आता है। इन ये आपके जो future spouse हैं ये बहुत ही ज़्यादा होपफुल किस्म के पर्सन हैं। इन्होंने ज़िंदगी में बहुत सारे ड्रीम्स देख रखे हैं और ये अपने तमाम ड्रीम्स को जो है वो पूरा करना चाहते हैं। आ, इनको ये, ये इनको ना ये स्टार बनना चाहते हैं। हो सकता है कि ये कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर हो या फिर ये ऑलरेडी इनको फेम, नेम एंड फेम मिला हो, ये भी हो सकते हैं और आप भी हो सकते हो। आप दोनों में से कोई एक पर्सन हो सकता है जो कि सोशल मीडिया पर हो, जिनके पास ऑलरेडी जो है वो नेम एंड फेम हो, दुनिया उनको जानती हो। आपके future spouse के अंदर ये बात है कि ये चाहते हैं कि लोग इनको जाने, इनको पहचाने। या तो ये इंसान सोशल मीडिया पर फेम हो, फेमस होंगे, या फिर ये इंसान अगर सोशल मीडिया पर अगर ये फेमस नहीं है ना तो ये जहाँ पर रहते हैं अपनी कम्युनिटी में, अपनी सोसाइटी में ये बहुत ज़्यादा फेमस है। आ, लोग इनको जानते हैं, पहचानते हैं। और जहाँ पर ये वर्क करते हैं ना, ये अपनी वर्क फील्ड पर भी ये पर्सन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आ, लोग इनको बहुत ज़्यादा मानते हैं, इनको जानते हैं इनके काम की वजह से और इनकी इंटेलिजेंस की वजह से। हो सकता है ये पॉलिटिक्स में हो या फिर इनको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट हो सकता है और ये कहीं पे ना किसी इंटेलिजेंस कंपनी, इंटेलिजेंस इदारों में भी हो सकते हैं, गवर्नमेंट लॉ फोर्स क्या कहते हैं, गवर्नमेंट लॉ में भी हो सकते हैं, ये मिलिट्री आर्मी में भी हो सकते हैं, लॉ इन्फोर्समेंट में भी हो सकते हैं, लॉयर हो सकते हैं, कहीं पे कोई जज हो सकते हैं, एडवोकेट हो सकते हैं, या फिर इनको इन सारी चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा जो है वो इंटरेस्ट होगा। ये बहुत ही ना स्टाइलिश किस्म के पर्सन है। अगर ये लड़की है तो ये बहुत ही स्टाइलिश किस्म की स्टाइलिश है। और ये रिस्ट वॉच, ये वॉचेस बहुत ज़्यादा कलेक्ट करते हैं। आपके जो future spouse है इनके पास बहुत सारी वॉचेस होंगी। ये सुबह सवेरे जल्दी उठते हैं। अच्छा, इन्होंने ना अपनी ज़िंदगी में ना अपनी रूटीन सेट करके रखी हुई है। सुबह इतने बजे मुझे उठना है, दोपहर में मुझे इतने बजे मुझे खाना खाना है, सुबह का नाश्ता इस टाइम करना है, रात का खाना इस टाइम पे खाना है मुझे, और इस रात को अगर बारह एक बजे तक मुझे सो जाना है। या ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो ग्यारह बजे से लेकर एक बजे के दरमियान में सो जाने वाले पर्सन है। तो इन्होंने हर चीज़ को लेकर एक टाइम बना रखा है और इन्होंने अपनी ज़िंदगी में ये सारे टाइम भी डिसाइड करके रखे हुए हैं कि मुझे सैटरडे संडे को अपनी लाइफ में क्या करना है, मुझे बाकी के रेगुलर डेज में कितना टाइम अपने वर्क को देना है और मुझे वीक में कितने दिन या कौन दिन में कितने घंटे जो है वो मुझे अपनी फैमिली को देने हैं और कितने टाइम जो है वो मुझे अपने फ्रेंड्स को देना है। तो ये सबको ना बांट बांट के बिल्कुल टाइम देते हैं। ये ऐसे नहीं है कि अगर ये फैमिली को टाइम देंगे सिर्फ फैमिली के साथ होंगे, नो नो नो, ये फैमिली को भी टाइम देंगे, अपने वर्क को भी टाइम देंगे, अपने दोस्तों को भी देंगे और ये इन सबको मैनेज भी कर लेते हैं। तो इनके अंदर मैनेजमेंट स्किल्स बहुत ही ज़्यादा इनकी अच्छी हो सकती हैं। आइए देखते हैं कि इस रिस्ट वॉच की सबसे पहला मैसेज क्या है, कि कौन है आपके जो future spouse है, इनकी क्या क्या क्वालिटीज हैं। Let's start. Chemistry, हम्म ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल किस्म के पर्सन है, बहुत लॉजिकल किस्म के पर्सन है। इनको सेलिब्रेशंस बहुत पसंद हैं, इनको इनको ज़िंदगी में आगे से आगे बढ़ते जाना बहुत पसंद है। ये जिस चीज़ को भी स्टार्ट करते हैं बहुत ही ज़्यादा पैशन के साथ, बहुत ही ज़्यादा जुनून के साथ स्टार्ट करते हैं। बहुत अट्रैक्टिव किस्म के पर्सन है। इनकी पर्सनालिटी में ना एक चार्म है। ये अगर लड़के हैं तो भी ये बहुत ही ज़्यादा हैंडसम है, लड़की है तो उफ, बहुत ही ज़्यादा ये ब्यूटीफुल किस्म की होंगी, बहुत ही ज़्यादा जो है अट्रैक्टिव होगी। इनकी पर्सनालिटी में ना एक स्पार्क है, एक चार्म है। ये सामने वाले पर्सन को ना अगर स्ट्रिक्ट लहजे में भी बात कर रहे होंगे ना तो सामने वाला इंसान जो है वो इनकी पर्सनालिटी में ही ना बस वो इनकी पर्सनालिटी को देख के ही ना उसको सामने वाले को इनकी कोई भी बात ना बुरी नहीं लगती है। इनके इनका जो बात करने का स्टाइल है ना वो डिफरेंट स्टाइल है, यानी इनकी आवाज़ बहुत ही मीठी हो सकती है। अगर ये लड़की है तो बहुत मीठा बोलती है, अगर ये मेल है ना तो इनकी जो आवाज़ है ना ये बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक किस्म की वॉइस होती है ना, वो इनकी आवाज़ है। बहुत ही गंभीर किस्म का इनका लहजा होगा, बहुत खूबसूरत इस पर्सन की आवाज़ होगी, बहुत ही रोमांटिक आवाज़ होगी इस पर्सन की। यानी कि ये अपनी बातों से ना, इनकी जो बातें हैं ना, इनकी बातें करने का स्टाइल बहुत ही खूबसूरत होगा। ये अपनी बातों से सामने वाले को मदहोश करना जानते हैं, अपनी बातों ही बातों से सामने वाले से अपना काम निकलवाना जानते हैं। यानी कि इतनी ज़्यादा अच्छी बात है। इनका बातचीत करने का स्टाइल बड़ा अच्छा होगा, बहुत ही ना सोच समझ के अल्फाज का चुनाव करते हैं। ऐसा नहीं है कि जो मुंह में आया दिल में आया बोल दिया, नहीं, ये बहुत ही सोच समझ के बात करते हैं और पहले सोचते हैं फिर बोलेंगे ये। और ये जो जिस पर्सन से बात कर रहे होते हैं ना तो ये भी देखते हैं कि सामने वाला जो है वो जो बात कर रहे हैं ना, क्या वो दिल से कर रहा है या बस बनावटी बनावटी सब कुछ बोल रहा है। इस इंसान को ना बनावट बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये लाइफ में ना हर चीज को लेके बहुत ज्यादा पैशनेट है, चाहे कोई रिश्ते हों या फिर कोई काम हो। यहाँ पर ना एरीज, लियो, सैजिटेरियस और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, यहाँ पर बहुत ही ज्यादा जो है मुझे स्ट्रांग लग रहा है। आइए यहाँ से चेक करते हैं दूसरे वाले डेक से। ये इस पर्सन को ना नाइट का टाइम बहुत ज्यादा पसंद है, ठीक है। हो सकता है कि जब आप दोनों मिलो तब भी शायद नाइट टाइम ही हो। विप, हम्म, बहुत स्ट्रांग पर्सनालिटी है ये।
बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग पर्सन है। आ, अच्छा, इस पर्सन को ना लड़ाई झगड़ा करना जो है वो ज़्यादा पसंद नहीं है। ये खुद से किसी से पहल नहीं करते, लेकिन अगर कोई इनको छेड़ देना भाई, ये अगर इस कोई अगर इस पर्सन को छेड़ दे और अगर इनको गुस्सा आ गया तो आप इनको नेगेटिव पॉइंट भी बोल सकते हो, तो फिर ये इंसान सामने वाले को नहीं बख्शते हैं। फिर ये चाहे सामने वाले को कोई इनको अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करना हो सामने वाले को देखकर, ठीक है, अगर इनको आप नहीं छेड़ोगे तो ये बहुत ही खूबसूरत बातें करेंगे, लेकिन अगर आपने इनको गुस्सा दिला दिया या अगर आपने इनसे बदतमीजी की या अगर आपने कोई ऐसी अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ की जो इस पर्सन को पसंद नहीं आएगी, तो फिर ये पर्सन जो है वो किसी ना किसी अंदाज में जो है वो आपसे दूर होते जाएंगे। चाहे कोई सामने वाला पर्सन को जितना भी फिर मनाए, उनको सॉरी बोले, मगर ये इंसान जो है वो फिर उससे दूर चले जाते हैं। और अगर इनको ज़्यादा गुस्सा आएगा तो फिर ये थोड़े से अब्यूसिव भी हो सकते हैं, यानी कि ये कोई ऐसी बात भी कर सकते हैं जो सामने वाले को फिर जो है वो उसका दिल दुखे। लेकिन ये कोशिश करते हैं कि अगर कोई इनको ना गुस्सा दिलाए तो फिर ये किसी को कुछ भी नहीं बोलते हैं। ये इनकी पर्सनैलिटी का एक शेडो साइड भी हो सकता है। इस पर्सन को ना ओवरऑल लाइफ में लड़ाई झगड़ा करना बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। इनको ना डिबेट करना बहुत अच्छा लगता है। इनका कम्युनिकेशन स्किल बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये बहुत ही ज़्यादा ना इनको फिजिकल एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं। Physical activities in the sense कि रनिंग जैसे होती है, इनको रनिंग में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट हो सकता है। जिम जाना इनको बहुत पसंद है। यहाँ पे हॉर्स राइडिंग इनको काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है इनको अच्छी लगती होगी। और इसके अलावा ये अपनी फिटनेस का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं, बहुत ज़्यादा ये वाइटामिन्स लेते हैं, अपनी बॉडी, अपनी स्किन, अपने अपना जो हेयर है इनके उस पर ये बहुत ज़्यादा जो है वो फोकस करते हैं। नंबर टू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, एंड डबल वन नंबर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पर्सन आपके ट्विन फ्लेम या फिर सोलमेट भी हो सकते हैं जिनसे आपकी शादी हो। बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग इंसान है ये। Cross, women, birds, moon, very intuitive person. Bottom of the deck है हमारे पास यहाँ पे राइडर। हो सकता इस पर्सन को ना ट्रैवलिंग करने का बहुत ज़्यादा शौक है। हो सकता है ये किसी ऐसे बिजनेस में या किसी ऐसी जॉब में हो सकते हैं जहाँ पे इनको बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है। यहाँ पे मैंने हॉर्स की बात की थी तो हॉर्स आ गया। हॉर्स लवर हो सकते हैं ये, और बहुत ज़्यादा ये मेहनत करने पर, हार्डवर्क करने पर बिलीव करते हैं। इनको ना आ, इनको हो सकता है टर्की, स्पेन, इटली, आ, इस तरह की जगह आ, इनको पसंद हो सकती हैं। और कुछ ऐसी कंट्रीज, ऐसी सिटीज जो कि ओल्ड हों, ठीक है, जो कि ओल्ड हों, वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग हो, यहाँ पे कैसल्स हों, वो इस पर्सन को बहुत ज़्यादा अच्छी लग सकती है। स्विट्जरलैंड, स्कॉटलैंड, एक कंट्री, एक सिटी है, I think England में है या फिर कहीं पर है, एडिनबरा I think, मुझे उसका नाम पूरा सही से मुझे याद नहीं आ रहा, बट उसके सीन्स मेरे सामने हैं। वो इस पर्सन को जो है बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छी लग सकती है। एडिनबरा उसका I think नाम है, इंग्लैंड में है या फिर हाँ इंग्लैंड में I think कोई जगह है ऐसी, एडिनबरा करके है, मुझे लग रहा है ऐसे उसका नाम है कुछ, मैं लिख दूंगी उसमें ना डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ पर स्क्रीन पर ना। इटली, स्पेन, टर्की, ये जगह जो है वो इनको काफ़ी ज़्यादा मुझे लग रहा है इनको अच्छी लगती होंगी या फिर इनको इंटरेस्ट होगा। रिलीजियस पर्सन है और अपने रिलीजन से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, देखने में नहीं लगेंगे कि ये बहुत ज़्यादा रिलीजियस पर्सन है, दिखाते नहीं है मगर बड़े रिलीजियस पर्सन है। स्पिरिचुअल पर्सन भी हैं। हो सकता है कि अच्छा ये एक ऐसे पर्सन है जो कि हर मजहब की, हर रिलीजन की, हर बिलीफ सिस्टम की और हर इंसान की रिस्पेक्ट बड़ी करते हैं। ये छोटा इंसान हो या कोई बड़ा एज में हो इनसे, या कोई इनसे एज में कम हो, डजेंट मैटर, ये सबकी रिस्पेक्ट करेंगे। सामने वाले पर्सन का स्टेटस क्या है, वो अमीर है, ठीक है, वो लो लेवल का है या फिर वो अपर, या फिर वो क्या कहते हैं अपर क्लास फैमिली के, इनको इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता कि सामने वाले का क्या स्टैंडर्ड है। ये जिससे भी मिलेंगे ना, ये उसी इंसान के मुताबिक उसके साथ ढलने वाले पर्सन है। हाँ ये बात ज़रूर है कि इस पर्सन ने अपना थोड़ा सा ना अपने इर्द गिर्द, यानी कि इन्होंने अपना एक लाइफ स्टाइल काफ़ी ज़्यादा मेंटेन करके रखा हुआ है, वेल्दी फैमिली से हो सकते हैं, लेकिन अगर इनके सामने कोई लो फैमिली का कोई इंसान चला जाए तो ये उससे बहुत अच्छे से मिलेंगे और ये उसको जो है वो बिल्कुल भी नहीं बताएंगे फर्स्ट मीटिंग में कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं या फिर ये इनका स्टेटस कितना अच्छा है। नहीं, ये दिखावा नहीं करते हैं और ये लोगों की बहुत ज़्यादा ना हेल्प करते हैं, फाइनेंशियल भी बहुत ज़्यादा ये लोगों की हेल्प करते हैं। आपके और इनके दरमियान हो सकता है कि रिलीजन, लैंग्वेज या फिर बिलीफ सिस्टम या फिर कंट्री स्टेट का भी डिफरेंस हो सकता है। और ये ना हो सकता है कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में किसी को ना खोया हो, कोई ऐसा इंसान जिससे ये बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, जिस जो इनके दिल के बहुत करीब है, उसको हो सकता है इन्होंने अपनी ज़िंदगी में खोया हो और उनके जाने के बाद ना ये और भी ज़्यादा जो है वो ऊपर वाले को मानने लगे हैं, यूनिवर्स को, डिवाइन से ये और ज़्यादा कनेक्टेड हो गए थे। और उसके जाने के बाद ना ये अपनी ज़िंदगी में ना, ये कोई ऐसा इंसान अपनी ज़िंदगी में ना इनको ऐसा लगता है कि जैसे वो पर्सन जाते जाते इनके दिल को, उनकी दुनिया को वीरान करके गया है, जिसकी वजह से अभी अपनी ज़िंदगी में एक ऐसा इंसान चाहते हैं कि जो कि ना उस जाने वाले की कमी को जो है वो अगर पूरा ना कर सके लेकिन उसकी जगह पर आए ताकि ये अपने उस गम को मिटा सके। दिखने में ये इंसान बहुत ही पावरफुल है, बहुत वेल्दी फैमिली से, बहुत हैंडसम है, बहुत अच्छा कम्युनिकेशन स्किल है, सब कुछ है इंसान के पास। इनको कार रखने का बहुत शौक है, इनके पास ना आ, बहुत सारे ना इनको कार्स के बारे में ना पता है, इनके पास इंफॉर्मेशन है और इनको कार चेंज करना करते रहना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये ना इस पर्सन के ऊपर ना बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, बहुत ही ज़्यादा ना ये इंसान एक दुख में भी है लेकिन ये साथ साथ ना अपने उस दुख के साथ साथ ना ये इंसान अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को भी बहुत अच्छे से लेकर चल रहा है ज़िंदगी में। ये इनका एक प्लस पॉइंट है। ये किस्मत पर, डेस्टिनी पर बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं और कहीं ना कहीं इनको ना किस्मत पर बड़ा यकीन है कि किस्मत ना इनको इनकी ज़िंदगी में एक ऐसा साथी ज़रूर देगी जो कि ना इनका परफेक्ट मैच होगा। आप दोनों एक दूसरे के सोलमेट हो गए। यहाँ पे दो बर्ड्स हैं। हो सकता है कि आप लोगों में से कुछ लोग ना, आप लोग इस पर्सन को ऑनलाइन मिल सकते हो। ये पर्सन जो है वो ऑनलाइन इनकी एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं, ये बहुत ज़्यादा ऑनलाइन रहते हैं। ये वुमेन्स की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा। इस पर्सन ने ना, अगर ये मेल है तो इन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में ना बहुत सारी लड़कियों को या औरतों को, लेडीज़ को ना इन्होंने ना मतलब डेट किया होगा, यानी कि इनको पता है कि कौन सी लड़की किस तरह की है, किस नेचर की है। इनको ये बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, इनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। इन्होंने बहुत सारे लोगों को डेट भी किया है। 29 नंबर यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है और टू नंबर ट्रिपल टू यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। Triple two, two two and two, triple two बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उधर भी टू है हमारे पास। ट्रिपल टू बहुत इंपॉर्टेंट है, डबल टू बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। थ्री नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर और डबल वन और यहाँ पर भी वन है। तो इन्फ्लेम हो सकते हैं ये कुछ लोगों के लिए। ट्रिपल वन आपको बहुत ज़्यादा दिख सकता है। थर्टी सिक्स नंबर यहाँ पे एज हो सकती है किसी की, thirty six, thirty two, twenty nine यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिक्स नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल थ्री नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डबल थ्री बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस लाइफ में, इस इंसान की लाइफ में। और इसके अलावा थर्टी टू नंबर ठीक है, सिक्स नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके, नंबर वन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा इस पर्सन के अंदर ईगो हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इनको ना लोगों से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलती है इनके स्टेटस की वजह से और उनकी पर्सनालिटी की वजह से। बहुत ही ज़्यादा इंट्यूटिव किस्म के पर्सन हैं ये। इनका घर बहुत ही खूबसूरत जगह पर है। इनको ना आ, इनको ना बहुत ही ज़्यादा शोर शराबे और हंगामों वाली जगह इनको अच्छी नहीं लगती है। इनको पुरसुकून जगह पसंद है, ऐसी जगह इनको अच्छी लगती है जो कि थोड़ा सा ना हट कर हो, यानी कि थोड़ा सा जो है वो शहर से दूर हो, पुरसुकून सा इलाका हो। आ, इनको ऐसी जगह इनको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। इनकी इमेजिनेशन, इसके इनकी जो इमेजिनेशन पावर है वो बहुत अच्छी लगती है। बहुत साइकिक किस्म के पर्सन है, साइकिक क्वालिटीज़ बहुत अच्छी हो सकती हैं इस पर्सन की। और इनको ड्रीम्स आते हैं, इनको ना ड्रीम्स में काफ़ी कुछ दिखता है, जो इनके साथ होने वाला होता है ना वो उनको ड्रीम्स में दिखता है इस पर्सन को। ये अपने इनकी ना हो सकता है कि इनकी ज़िंदगी में, ये अपनी ज़िंदगी में ना या तो इनकी मदर अगर होंगी तो इनको उनका अपनी मदर से के बहुत ही ज़्यादा अटैच होंगे, बहुत ज़्यादा अटैच होंगे। लेकिन कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इनकी मदर ना हो और तो ये अपनी ज़िंदगी में अपनी माँ की कमी को बहुत ज़्यादा महसूस करते हैं। इनको ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ना मैस्कुलिन किस्म के पर्सन है, तो ये अपनी ज़िंदगी में एक ऐसी फ्यूचर वाइफ चाहते हैं जो कि ना जिससे ना इनको एक मदरली फीलिंग आए, यानी कि जिसको देखकर इनको ऐसा लगे कि ये उस अपने सारे दुख सुख शेयर कर सकते हैं, जैसे कि कोई बच्चा शेयर करता है अपनी माँ से अपने दुख सुख। तो इनको एक ऐसा पार्टनर चाहिए अपनी ज़िंदगी में। और यहाँ पे हमारे पास वाइफ का ऑलरेडी कार्ड आ चुका है, वुमेन का। इस पर्सन की ज़िंदगी में एक वुमेन ऐसी होगी जिसकी ये बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते होंगे। उनकी कोई वाइफ हो, सॉरी वाइफ मेरे मुंह से निकला है तो इसका मतलब है कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है, अगर मेरे मुंह से निकला है तो इसका मतलब है कि हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये ऑलरेडी मैरिड हूँ, ठीक है, या फिर या आप ऑलरेडी मैरिड हो सकते हैं, या फिर इनकी कोई एक शादी ख़त्म हुई होगी आ, कुछ लोगों के लिए, सबके लिए नहीं, कुछ लोगों के लिए। फिर ये पर्सन जो है वो आपकी ज़िंदगी में आएंगे। और कुछ लोगों के लिए आ, ये बिल्कुल सिंगल पर्सन है, तो ये इनकी ज़िंदगी में एक वुमेन ऐसी होंगी जिसकी ये बहुत ज़्यादा जो है वो रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। कुछ सिस्टर हो सकती हैं उनकी, या फिर उनकी मदर होंगी जिनकी ये बहुत ज़्यादा सुनते हैं, जिनके से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इनको ना आपके जो future spouse है इनको बहुत ज़्यादा मासूम सी ऐसी लड़की इनको अपनी ज़िंदगी में चाहिए जो बहुत ज़्यादा मासूम सी हो, बहुत भोली भाली सी लगती है, जिसके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ना इनोसेंस हो। आपके जो future spouse है ना, इनके अंदर एक क्वालिटी है कि ये ना दूसरों लोगों को ना जज नहीं करते हैं बहुत ज़्यादा, यानी कि जो इंसान सामने वाला कुछ कहना चाहता है तो वो बिला झिझक इनसे कह डाले, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये छोटी छोटी प्रॉब्लम को ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। और इनको ना गॉसिप्स वगैरह करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। टू दी पॉइंट बात करते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड है बहुत ज़्यादा।
और इनको ना बहुत ज़्यादा लाइफ में ना एक्साइटमेंट काफ़ी ज़्यादा इनको अच्छी लगती है। ये बर्ड्स लवर हो सकते हैं, ठीक है, बर्ड्स लवर हो सकते हैं और इनको फ्लावर्स बहुत ज़्यादा पसंद है। हो सकता है कि रात के टाइम आप लोगों की मीटिंग हो या फिर कि नाइट टाइम पे जो है वो नाइट टाइम और मॉर्निंग टाइम, जो अर्ली मॉर्निंग होते हैं ना, सुबह सवेरे जल्दी उठ जाते हैं और ना रात को इनको ना देर तक बैठ के भी यानी कि काम करना अच्छा लगता है। ये कम सोते हैं, ठीक है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा नींद नहीं लेते हैं, बहुत कम थोड़ा सा सोते हैं क्योंकि ये रातों को भी बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते हैं और सुबह अर्ली मॉर्निंग ये जागते हैं, मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, रेकी हीलिंग बहुत ज़्यादा इनको इंटरेस्ट है इन सारी चीज़ों में। खुद को बहुत ज़्यादा हील भी करते हैं ये इंसान। और प्रेयर्स जिस भी रिलीजन से है ना ये बिलोंग करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेयर्स करते हैं ये। आइए यहाँ से चेक करते हैं ग्रुप नंबर टू के future spouse में क्या क्वालिटीज होंगी। ग्रुप नंबर टू में क्या क्वालिटी, ग्रुप नंबर टू के future spouse में क्या क्वालिटी, कंपैटिबिलिटी। हम्म, आपकी और आपके future spouse के दरमियान में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपैटिबिलिटी होगी। ऑनलाइन कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा करोगे, ऑनलाइन बातें करोगे बहुत ज़्यादा, केमिस्ट्री बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। इस पर्सन के अंदर ये क्वालिटीज़ हैं कि ये किसी भी एज के, मैंने बताया ना, किसी भी एज के पर्सन के साथ जो है बहुत जल्दी जो है वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर लेते हैं। ये नंबर फाइव बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। पोइट्री लवर हो सकते हैं, इनको लिखना बहुत ज़्यादा पसंद है, बुक्स लवर होंगे। इनके पास ना इन्होंने घर में लाइब्रेरी भी बना रखी है, इनके पास बहुत सारी बुक्स हो सकती हैं। शिवलरी, ओके, काफ़ी वेल्दी पर्सन है। इनको ना लोगों को गिफ्ट्स देना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, फ्लावर्स देना बहुत पसंद है। यहाँ पे हॉर्स बहुत दो बार आए, हॉर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो किसी का फेवरेट हो सकता है। यहाँ पे ये हॉर्स ईयर में पैदा हुए होंगे, चाइनीज हॉर्स ईयर में। जब ये आपसे मिलने भी आएंगे ना तो ये आपको फ्लावर देंगे। ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव किस्म के गिफ्ट्स देते हैं सबको। हो सकता है इन्होंने कोई ना कोई हॉर्स भी रखा हो। उनका जो ड्रेसिंग सेंस है ना वो बहुत ही स्टाइलिश किस्म का उनका ड्रेसिंग सेंस है। और ये ना अपनी लुक्स में बहुत ज़्यादा ना चेंजिंग करते रहते हैं, बहुत ज़्यादा चेंजेस करते हैं अपनी लुक्स में। कभी बियर्ड रख लेंगे और कभी सिर्फ मुस्टैचू पे आ जाएंगे, ठीक है। और अक्सर ज़्यादातर ये बियर्ड, लाइट बियर्ड रखना पसंद करेंगे, कभी हटा देंगे, यानी कि ये अपने आप को चेंज करते रहेंगे। बट मोस्टली लोगों के लिए लग रहा है कि इनको बियर्ड रखना पसंद है। कुछ के लिए हो सकता है कि ये क्लीन शेव हो। इनको ना हेड पहनने का बहुत ज़्यादा शौक हो सकता है।
मैनिफेस्टेशन, इनकी मैनिफेस्टेशन पावर है ना बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। आपने इस पर्सन को जो है वो मैनिफेस्ट किया है और इस पर्सन ने आपको मैनिफेस्ट किया है। बहुत ही ज़्यादा खुश रहने वाले इंसान हैं, जिंदा दिल है, एडवेंचरस पर्सन है। इनको घूमना फिरना, आउटिंग करना बहुत पसंद है। मेडिटेशन, योगा बहुत ज़्यादा करते हैं ये इंसान। इनका हार्ट चक्रा जो है ना बहुत ही ज़्यादा ओपन है इनका हार्ट चक्रा। कोई भी ज़िंदगी में कदम उठाने से पहले ना आप डिवाइन से, यूनिवर्स से काफ़ी ज़्यादा हेल्प लेते हैं, फिर ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। बहुत ही ना दिखने में इनका जो फेस है ना, इनका जो कलर होगा ना, स्किन कलर, वो काफ़ी ब्राइट हो सकता है, अच्छा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर हो सकता है। The rainbow reviver, हम्म, और सेरेंडिपिटी, ठीक है, सेरेंडिपिटी क्या है हमारे पास, सेरेंडिपिटी, ओके। इनको ना शिप्स में घूम, इनको ना शिप्स का काफ़ी ज़्यादा शौक हो सकता है। शिप्स ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, इनको ट्रैवल करना अच्छा लगता है, सी साइड पे जाना बहुत अच्छा लगता है। एनिमल लवर हैं, बहुत ज़्यादा एनिमल लवर हैं। और कहीं ना कहीं ना इनको ऐसा लगता है कि जैसे एनिमल्स इनसे बातें करते हैं, ये समझ सकते हैं एनिमल्स की ज़ुबान को। 29 नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, 22 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, 3 नंबर इंपॉर्टेंट है और 2 नंबर, ट्रिपल टू नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, 24 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा 23 नंबर इंपॉर्टेंट होगा और 4 नंबर भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकता है। 32, 33 नंबर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ये पर्सन जो है ना खुश रहना चाहते हैं ज़िंदगी में, खुश रहते भी हैं और दूसरों को खुश रखते भी हैं। और आपको ये इंसान अपनी ज़िंदगी में इसलिए शामिल करेंगे क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा जो हो वो दिल साफ दिल की हो, खुश रहती हो ज़िंदगी में। आप हो सकते हैं मेडिटेशन, योगा भी करती होगी और आपकी ये जो क्वालिटी है ना वो आपके future spouse को बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगेगी, और क्योंकि इनके अपने अंदर ये सारी क्वालिटीज़ हैं। ये जो आपके future spouse है ना, इनकी पर्सनालिटी के ना आप बहुत सारे रंग देखोगे, बहुत सारे। ये अगर अपने कहीं वर्क प्लेस पर होंगे तो इनका एक डिफरेंट कलर होगा वहां पर, यानी कि ये इनकी डिफरेंट पर्सनालिटी होगी वहां पर। जब ये आपके साथ होंगे तो इनकी बिल्कुल डिफरेंट ही, बहुत ही रोमांटिक किस्म के ये पर्सन हो जाएंगे आपके साथ, खुश रहने वाले, एडवेंचर करने वाले, घूमने फिरने वाले। जब अपने अपने फ्रेंड सर्कल में जाएंगे तो टोटल डिफरेंट किस्म के पर्सन हो जाएंगे, लेकिन जब ये अपनी फैमिली में जाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल किस्म के पर्सन हो जाएंगे। यानी कि ये पर्सन जो है ना अपनी एक इंसान है और इस इंसान के अंदर डिफरेंट बहुत सारे पर्सनालिटी के इनके जो है वो पहलू है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है ये।
बहुत ही मिस्टीरियस किस्म के होंगे ये पर्सन। जब ये आपको मिलेंगे ना तो उस वक्त जो है वो आपको सम, आप इनका पर्सनालिटी का ये वाला रूप देखोगे, बहुत ही ज़्यादा जो है वो सीरियस किस्म की बातें करने वाला, महंगे महंगे गिफ्ट्स देना इनको बहुत अच्छा लगता है और टू दी पॉइंट बात करने वाले, और ज़्यादा जो है वो आपको लगेगा कि सोच समझ के बातें कर रहे हैं। लेकिन जब आपकी इनसे शादी हो जाएगी ना, या जब आप लोग की एंगेजमेंट हो जाएगी, तो आप देखोगे कि ये तो बिल्कुल बदल कर आ गया, बहुत ही रोमांटिक किस्म के हो जाएंगे, ये बहुत ही ज़्यादा केयरिंग किस्म के आपको नजर आएंगे। फिर ये पावर, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल किस्म के पर्सन हैं आपके future spouse. यहाँ पे जो है वो फायर साइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आग, ये आप देख रहे हो कैसे आग है, दिल, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे शायद ऑलरेडी भी दिल आया हुआ है, अगर मैं यहाँ पर देखूं कहाँ आया हमारे पास दिल, यहाँ पे इस हार्ट चक्रा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखो सन का यहाँ पे हार्ट चक्रा जो है वो बहुत ही ज्यादा ना ओपन है, ठीक है। यहाँ पे जो है वो क्या कहते हैं, यहाँ पे हमारे पास अगर आप देखो तो दिल की शेप बनी हुई है, ठीक है। इस इंसान का जो दिल है ना, बहुत ही पैशन इंसान के दिल में, ये बहुत ही पावरफुल किस्म का इंसान है। इस इंसान से अपनी बात मनवाना बहुत मुश्किल काम है, इस इंसान को तोड़ना बहुत मुश्किल काम है। ये इंसान वो करता है जो इसके दिल में आता है, और उसके अलावा जो है वो इंसान को कोई भी ज़बरदस्ती काम नहीं करवा सकता। यहाँ पर भी अगर आप देखो तो किस तरह से यहाँ पे दिल जो है वो मिल रहे हैं, फायर आग है यहाँ पे। इस आग में बिल्कुल आप देखोगे तो अलग तरह से ये आग फैल रही है, यहाँ से बिल्कुल अलग है। यहाँ पे हमारे पास दो आग के पहलू हैं, ठीक है। तो आप जैसे वो उनको ऐसा लगेगा कि जैसे कि आप दोनों एक दूसरे के ना टक्कर के हो, ठीक है, दोनों एक दूसरे के मुकाबले के हो, यानी कि उनको लगेगा जो जो क्वालिटीज उनके अंदर है उनको लगेगा कि वो वो क्वालिटीज उनके अंदर भी हैं। तो जो आपके future spouse है उनको लगेगा कि आप दोनों ना एक बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट कपल हो गए, परफेक्ट पार्टनर हो गए आप दोनों एक दूसरे के। और इस इंसान के इनके अंदर ना एक ये भी क्वालिटी है, प्लस पॉइंट कह लो कि इनके जो प्यार है ना उसमें शिद्दत है, इनके प्यार में शिद्दत है। ये किसी से प्यार करते हैं ना तो जुनून की हद तक ये प्यार करते हैं कि फिर ये सामने वाले के लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार होते हैं। उनको कैसा इवन कि ये इस हद तक भी हो जाते हैं, अब ये नेगेटिव पॉइंट में भी जाएगा कि ये सामने वाले को हासिल करने के लिए कुछ भी करेंगे, चाहे उनको किसी से लड़ाई झगड़ा करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, किसी के अगेंस्ट जाना पड़े ना, तब भी ये अगेंस्ट जाकर भी ये सामने वाले को अपने प्यार को ये हासिल करेंगे। ये चीज़ है इस इंसान के अंदर, यानी कि प्यार में शिद्दत है इनके, जुनून है इनके प्यार में। और जब ये आपको देखेंगे तो उनको लगेगा कि आप उनकी सोलमेट हो, तो आपको पाने के लिए ना ये इंसान कुछ भी कर लेगा, कुछ भी कर गुजरने को तैयार होगा।
चेरिश, आपके और अपने रिश्ते को ना ये बहुत ही ज़्यादा चेरिश करेंगे, आपको खुश रखने की कोशिश करेंगे। ये इनके बहुत ही अच्छा पॉइंट है। आपको गिफ्ट्स देंगे, आपके आ, आप क्या चाहती हो, क्या उनसे एक्सपेक्ट करती हो, ये वो सारी बातें आपसे सुनना चाहेंगे और बिल्कुल वैसे ही वैसे ये आपके अपने रिश्ते के ऊपर एफर्ट डालेंगे। ये आपके और अपने जो रिश्ते की शुरुआत होगी उसको बहुत ही ज़्यादा प्राइवेट रखेंगे। हो सकता है कि आफ्टर मैरिज ना ये आपको ना डिफरेंट किस्म की जगह दिखाएं, डिफरेंट सिटीज़ दिखाएंगे या फिर डिफरेंट कंट्रीज दिखा सकते हैं। ये आपको ज़िंदगी का एक नया रुख दिखाएंगे ये आपको, क्योंकि इन्होंने ज़िंदगी में काफ़ी कुछ देख रखा है। यूनिवर्स, ऊपर वाले से, डिवाइन से बहुत ही ज़्यादा कनेक्टेड हैं ये। दुआ बहुत मांगते हैं, दुआ पर इनको बहुत ज़्यादा इनका बिलीव है। Trust, bottom of the deck आया हमारे पास यहाँ पे यूनियन। ओह वाह, ये देखिए यहाँ पर भी हमारे पास रिस्ट वॉच आई है ना, और यहाँ पे भी हमारे पास वॉच आई थी। <laughs> ठीक है, तो कंफर्मेशन, आपके future spouse को ना रिस्ट वॉचेस पहनने का बहुत ही ज़्यादा शौक है और आप दोनों को ना रिंग पहनने का भी शौक हो सकता है। अगर ये मेल हैं तब भी इनको कोई ना कोई एसेसरीज पहनना, रिंग पहनना इनको अच्छा लगता होगा। ये बहुत ही ज़्यादा ना ट्रस्ट वर्दी पर्सन है। इनकी ज़िंदगी में जो भी आता है ना वो उन पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं और ये चाहेंगे कि आप इनके ऊपर ना मुकम्मल ट्रस्ट करो। इनके आगे ना यानी कि बस आप इनको, जब आप दोनों की शादी होगी तो ये चाहेंगे कि आप ज़िंदगी के हर मामले में ना इनके ऊपर भरोसा करो, उन पर ट्रस्ट करो। ज़िंदगी में कोई भी मुश्किलात आएंगी ये कहेंगे कि मैं सब कुछ करके दूंगा, मैं सब कुछ करूँगा। यानी कि ये आपको हमेशा जो है वो कोई परेशानी, ज़िंदगी में आने वाले चैलेंजेस से ये आपको ना हमेशा दूर रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये उन चैलेंजेस को आप तक ना पहुंचने ही नहीं देंगे। ये इनकी बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। बस ये चाहेंगे कि आप इनको हमेशा जो है वो उनके हाथों में हाथ दे के रखो, यानी कि हमेशा ज़िंदगी भर इनके साथ रहो। उससे ज़्यादा ये आपसे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इनको लगता है कि आप इनकी सोलमेट हो, आप दोनों का ना सोल लेवल का रिश्ता। तो ये चाहते हैं कि अगर आप उनके साथ हो ना तो आप दोनों ही पावरफुल हो, आप उनकी जो है वो स्ट्रेंथ भी हो, लेकिन आप उनकी वीकनेस भी हो गए, क्योंकि ये आपको खोना नहीं चाहते। आप दोनों, ये जो आपके future spouse है ना, लोग इन पर बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, बिलीव करते हैं, लेकिन ये चाहेंगे कि अगर आप इन पर ट्रस्ट करोगे ना तो ये अपने आप को दुनिया का सबसे ज़्यादा मुकम्मल इंसान समझेंगे।
ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा ट्रस्ट वर्दी पर्सन है, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट वर्दी है। एक मरतबा जब ये आपको कमिटमेंट दे देंगे ना, या अगर एक मरतबा इनकी नज़र आप पर पड़ गई और उन्होंने सोच लिया कि आपसे शादी करना है, तो फिर कोई भी इस इंसान को जो है वो आपके अगेंस्ट नहीं कर सकता, शादी से पहले भी नहीं कर सकता और शादी के बाद भी नहीं कर सकता, क्योंकि ये जो है वो अपने उसूलों के बहुत ही ज़्यादा पक्के हैं, जो कि पहले ही हमने बात कर दी थी कि इन्होंने जो ठान ली ना, जो सोच ली, इनके दिल ने जो चाहा, ये उसको हासिल करेंगे। ओके, तो ये थी आप लोगों के लिए रीडिंग कि किस तरह के होंगे आपके future spouse, क्या क्या क्वालिटीज़ हैं उनमें, plus point and negative points क्या क्या होंगे। अच्छा, कुछ साइंस जो मुझे यहाँ पे फील हो रहे हैं वो मैं अगेन बता देती हूँ। Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn और Gemini, Libra, Aquarius. Aries, Leo, Sagittarius भी है यहाँ पर। कैंसर साइन भी मुझे यहाँ पे लग रहा है, और एरीज, लियो तो है ही है यहाँ पर, ठीक है। ओके, तो पाइसेस साइन भी जो है वो भी यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो सकता है। अच्छा, ये जो आपके future spouse है ना, इन्होंने आपको मैनिफेस्ट किया अपनी ज़िंदगी में, ये बहुत ही ग्रेट मैनिफेस्टर हैं, बहुत अच्छे मैनिफेस्टर हैं ये। इनको ना अकल्ट साइंस, पामिस्ट्री, टैरो, इन सब चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा नॉलेज और हो सकता है कि इनको आता भी हो, ठीक है, यानी कि किसी को मैनिफेस्ट कैसे करना है इनको ये चीज़ें पता होंगी। ओके गाइस, तो ये थी आप लोगों की रीडिंग। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.